Hello students, I hope you are all good. My name is Ayushi and I will teach you mathematics. So आज हम डिस्कस करेंगे class 12 की थर्ड यूनिट जिसको हम कहते हैं कैलकुलस। इसको आप हिंदी में क्या कहेंगे? कलन। इसमें आपका एक चैप्टर है Applications of Derivatives, इसको आज हम डिस्कस करेंगे और आप इसको हिंदी में क्या कहते हैं? अवकलनों के अनुप्रयोग। तो आज हमारे चैप्टर का नाम है Application of Derivatives. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करेंगे Applications of Derivatives, अवकलनों के अनुप्रयोग। प्रीवियस चैप्टर में हमने डिस्कस किया था Derivatives कैसे फाइंड किए जाते हैं किसी भी फंक्शन के। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि कैसे उन Derivatives को रियल लाइफ में यूज किया जाता है। तो now, now is the time to see how we use, apply derivatives in real life. तो let's start it. यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि कैसे रेट ऑफ चेंज होता है क्वांटिटी के अंदर, कैसे हम इंक्रीजिंग फंक्शन, डिक्रीजिंग फंक्शंस के एप्लीकेशंस देखते हैं Derivatives के अंदर। तो आज हम इन्हीं सब के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे rate of change of quantities. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और हेडिंग बनाते हैं rate of change of quantities की। Rate of change of quantity, यहाँ पर क्वांटिटीज करेंगे बिकॉज हमारे पास बहुत सारी क्वांटिटीज यहाँ पर हमें यूज होंगी। तो इसको आप कहेंगे राशियों की परिवर्तन की दर। यहाँ पर एक वर्ड यूज हो रहा है क्वांटिटीज। ये वर्ड का मतलब क्या है? यहाँ पर क्वांटिटीज का मतलब है कि आपके पास जो चेंजेस होंगे वो हो सकता है वेलोसिटी में हो, हो सकता है टाइम के रिस्पेक्ट में हो, हो सकता है एक्सेलरेशंस के हो। इट मींस एक क्वांटिटी का किसी दूसरी क्वांटिटी के रिस्पेक्ट में चेंज होना ही rate of change of quantity कहलाता है। यहाँ पर हम अगर इसे डिनोट करें मैथमेटिकली तो हम कहेंगे हमारे पास फंक्शन है y equals to f x। ये फंक्शन है यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में, तो हम यहाँ पर कहेंगे अगर मुझे इसका रेट ऑफ चेंज निकालना है तो किस तरीके से फाइंड करेंगे, इसका डेरिवेटिव निकाल लेंगे dy by dx। यहाँ पर क्या आएगा f डैश ऑफ x।
It means y equals to f x का rate of change dy by d x होगा। और dy by D x को आप जानते हैं कि dy by D x को ही हम लिख सकते हैं किसी भी y dash of x, because यहाँ पर हमने फर्स्ट डेरिवेटिव निकाला है x के रिस्पेक्ट में। तो आप इसको दो तरीके से जानते हैं, फर्स्ट इज फर्स्ट डेरिवेटिव और सेकंड फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव। यहाँ पर हमने क्या कहा है कि रेट ऑफ चेंज किसी भी क्वांटिटी के अंदर कैसे होता है, एक क्वांटिटी का किसी दूसरी क्वांटिटी के रिस्पेक्ट में चेंज होना रेट ऑफ चेंज कहलाता है। हो सकता है वेलोसिटी का टाइम के रिस्पेक्ट में हो, या फिर आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जो भी क्वांटिटीज होंगी, हमारी एरिया हो सकता है, हमारे वॉल्यूम हो सकता है, इनका एक्स के रिस्पेक्ट में या फिर हमारी जो रेडियस है उसके रिस्पेक्ट में अगर चेंज होता है तो वो कहलाता है रेट ऑफ चेंज। ओके, तो यहाँ पर क्लियर है कि किसी भी क्वांटिटी का रेट ऑफ चेंज क्या होता है, जिसमें हमने लिया एक फंक्शन एफ एक्स जिसको हमने y से शो किया, एंड y का अगर फर्स्ट डेरिवेटिव हम निकालते हैं dy by d x तो वो इक्वल होता है f डैश ऑफ x। यहाँ पर दो तरीके से हम फर्स्ट डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट करते हैं, dy by d x and y dash of x। यहाँ पर ये दो तरीके हैं। इसके बाद आता है कि अगर हमें रेट ऑफ चेंज निकालना हो किसी पॉइंट के ऊपर तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगर हमें at a point rate of change निकालना है तो पॉइंट को पहले लेट करते हैं कि हमने x equals to x one माना कि हमारे पास जो पॉइंट है वो x1 है और इस x1 पॉइंट पर मुझे रेट ऑफ चेंज फाइंड करना है। तो यहाँ पर शो करने का तरीका आपका होगा, जो फर्स्ट डेरिवेटिव है उसे लिखिए dy by d x और यहाँ पर ब्रैकेट में, ब्रैकेट के आगे x equals to x one. Clear है? यहाँ पर हमने क्या किया है, फर्स्ट डेरिवेटिव जो भी निकलेगा उसमें आप x की वैल्यू को रख देंगे x1, जो भी गिवन वैल्यू होगी। या फिर दूसरा तरीका क्या है कि अगर आपके पास आ जाता है कोई function f dash of x, तो इसमें आप क्या कहेंगे, x की जगह अगर x1 को पुट कर दें तो यहाँ पर हमारे पास एट अ पॉइंट वैल्यू आ जाती है फर्स्ट डेरिवेटिव की। तो एट अ पॉइंट अगर आपको कोई भी दिया होगा तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं उसको। यहाँ पर एक और सिचुएशन बन सकती है कि अगर आपके पास एक फंक्शन नहीं है, अगर आपके पास दो फंक्शंस हैं, जैसे कि आपके पास एक फंक्शन है x equals to f of t और आपका दूसरा फंक्शन है y equals to g of t। ये दो फंक्शंस हमें गिवन है और हमें निकालना है फर्स्ट डेरिवेटिव। इट मींस हमें निकालना है dy by dx। Previous chapter में हमने पढ़ा था कि dy by dx chain rule के थ्रू निकलता है, तो वही यहाँ पर अप्लाई करेंगे। dy by dx को निकालने का तरीका क्या होगा, dy by dx का फॉर्मूला होगा dy by dt upon dx by dt। dy by dt कैसे निकालेंगे कि जो भी y फंक्शन है उसका t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे और जो भी x फंक्शन है उसको अगेन t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे और दोनों की जो वैल्यूज हमें मिलेंगी उन्हें हम अपॉन में रख के और dy by dx को रिजल्टेंट देंगे। तो आपके पास अगर दो फंक्शंस हैं तब भी आपको क्या करना है, चेन रूल लगाना है और dy by dx निकालना है। यहाँ पर भी सेम प्रोसेस होगा कि अगर आपको एट अ पॉइंट निकालना है तो dy by dx और आप पॉइंट किस तरीके से शो करेंगे, x equals to given point. ये क्लियर है? तो यहाँ पर रेट ऑफ चेंजेस के जो आपकी सिचुएशंस बन सकती हैं वो फर्स्ट थी कि अगर आपसे किसी क्वांटिटी का with respect to other quantity पूछी जाती है तो आप कैसे निकालेंगे, उसका डिफ्रेंशिएट कर देंगे एंड इजीली आपको dy by dx निकल जाएगा। सेकेंड इज कि अगर आपके पास एट अ पॉइंट आता है तो आप इस तरीके से उसे रिप्रेजेंट करेंगे। अगर आपके पास दो फंक्शंस आते हैं तो dy by dx as a chain rule आप यूज करेंगे। अब रेट ऑफ चेंज आपका क्लियर है। इसके बाद इसमें हमें पढ़ना है increasing functions and decreasing functions. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इंक्रीजिंग फंक्शंस और डिक्रीजिंग फंक्शंस बेसिकली हैं क्या? तो सबसे पहले हेडिंग बनाएंगे increasing function and decreasing function. इसको आप हिंदी में क्या कहेंगे, वर्धमान तथा ह्रासमान फलन। देखिए यहाँ पर कोई फंक्शन है, जो भी फंक्शन अगर इंक्रीज हो रहा है, x की वैल्यू मान लीजिए इंक्रीज हो रही है, तो वो फंक्शन कैसा होगा, इंक्रीजिंग फंक्शन होगा। अगर हम कहते हैं कि x की वैल्यू तो इंक्रीज हो रही है बट हमारे पास जो रिजल्टेंट है y है वो हमारे पास डिक्रीजिंग मिल रहा है, डिक्रीज मिल रहा है, इट मीन्स वो कहलाएगा डिक्रीजिंग फंक्शन। यहाँ पर इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शंस के कुछ टाइप्स हैं, जैसे कि इंक्रीजिंग फंक्शन के अंदर बात करें तो आता है कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शन के अंदर बात करें तो इसके अंदर आता है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन। यहां पर आपको एक बात ध्यान रखनी है कि इंक्रीजिंग फंक्शन और डिक्रीजिंग फंक्शन में जो x होता है और y आपस में रिलेट करेंगे, एक रिलेशन को शो करेंगे। हो सकता है कि x के बढ़ने पर y भी बढ़ेगा, y is the resultant. So x के बढ़ने पर हो सकता है y बढ़े, या फिर दूसरी कंडीशन x के बढ़ने पर y डिक्रीज हो, घटेगा। तो यहाँ पर x और y के बीच में हमें रिलेशंस देखने के लिए मिलते हैं कि किस तरीके से इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस शो होते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे अब स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन की और उसका देखेंगे डायग्राम। तो यहाँ पर आपको दिया गया है स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन का एक ग्राफ, जिसमें आप देख रहे हैं कि आप इसको हिंदी में कहते हैं निरंतर वर्धमान फलन। सो, इसके अंदर हम बात करेंगे कि हमारे पास जो कर्व है वो कुछ इस तरीके से है कि x और y प्लेन है और कुछ वैल्यूज x की रखने पर हमें y की वैल्यूज निकल रही है। इट मींस यहाँ पर फंक्शन जो है वो x और y के बीच में है। x की वैल्यूज को पुट करेंगे और y हमें मिलेगा। क्लियर है? तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या किया कि हमने x की वैल्यू कुछ भी पुट की, देन हमें y की वैल्यू मिली। फिर दोबारा से हमने कोई x की वैल्यू पुट की, देन y की वैल्यू मिली। और आप देख रहे हैं कि अगर यहाँ पर x की वैल्यू हम वन बाय वन पुट कर रहे हैं तो y की वैल्यूज हमें मिल रही हैं, वो भी इंक्रीजिंग में। इट मीन्स x की हर वैल्यू के लिए जो फंक्शन है वो ऑलवेज इंक्रीज हो रहा है। मान लेते हैं कि जो x की वैल्यू बढ़ रही है, यहाँ पर जो x की वैल्यू रख रहे हैं वन टू थ्री इस तरीके से, तो जो हमारा फंक्शन है fx जिसे हम y कह रहे हैं वो भी बढ़ रहा है। यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, कुछ इस तरीके का कर्व देख रहे हैं और इस कर्व के अंदर हमारे पास इंक्रीजिंग ग्राफ है। इट मीन्स यहाँ पर हर x की वैल्यू के लिए हमारा जो कर्व बनेगा वो ऑलवेज इंक्रीज होगा। यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी है कि यहाँ पर ऑलवेज इंक्रीज मिलेगा।
यहाँ पर आपको ऑलवेज इंक्रीज कर्व मिलेगा, यहाँ पर ना तो डिक्रीज मिलेगा ना ही इक्वल मिलेगा। जैसे कि हम कहें कि जो भी x की वैल्यू हमने पुट की वही हमारी y की वैल्यू आ जाए, ये आपस में कभी भी इक्वल नहीं होंगी, बिकॉज यहाँ पर हम स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन की बात कर रहे हैं। इट मीन्स स्ट्रिक्टली ये फॉलो होगी कंडीशन कि ऑलवेज इंक्रीजिंग ही हमें फंक्शन, जो भी फंक्शन का ग्राफ है वो मिले। ना तो हमारे पास x इक्वल्स टू वाई मिलेगा और ना ही हमारे पास कभी भी ये डिक्रीजिंग फंक्शन होगा कि x की वैल्यू पुट करने पर वन टू थ्री इस तरीके से y की वैल्यू डिक्रीज हो जाए। तो ये दो कंडीशन हमें कभी नहीं मिलेगी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन के अंदर। ऑलवेज हमारा ग्राफ क्या होगा, इंक्रीज। इस डायग्राम के थ्रू हमने सीखा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन। यहाँ पर आप देखेंगे कि हर x की वैल्यू के लिए जो फंक्शन है वो ऑलवेज इंक्रीज है। अब यहाँ पर दूसरा ग्राफ देखें तो ये है इंक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ। वहां पर पढ़ा था स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन। अगर हम बात करें इंक्रीजिंग फंक्शन जिसको आप वर्धमान फलन कहते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि x की y को पुट करने पर y की वैल्यू बढ़ रही है, बट कभी-कभी इक्वल भी हो रही है। जैसे कि अगर x की वैल्यू को हमने अप किया, बढ़ाया, देन वन टू थ्री जो भी वैल्यूज को पुट करना है वन बाय वन हमने x की वैल्यूज पुट की, बट एक कंडीशन यहाँ पर ये आती है कि x की वैल्यू रखने पर y की वैल्यू में कोई चेंज नहीं हो रहा। आप देखेंगे यहाँ पर y की वैल्यू एक कांस्टेंट वैल्यू मिल रही है और आफ्टर दैट इसके बाद इस पॉइंट पर हमारी x की वैल्यू पुट करने पर फिर से हमें y की वैल्यू मिलती है और फिर से क्या मिलेगी, इंक्रीजिंग। तो इट मीन्स यहाँ पर इंक्रीजिंग फंक्शंस तो मिलेंगे, इंक्रीजिंग फंक्शंस के ग्राफ मिलेंगे और साथ ही अगर x को बढ़ाने पर y बढ़ेगा और हो सकती है कंडीशन ये भी आपकी आ गई कि x बराबर y भी हो सकता है। X की वैल्यू जो पुट करेंगे वही वैल्यू y की रहे। तो यहाँ पर आप कैसे लिखेंगे इसे कि अगर हमारे पास कोई फंक्शन है fx, इट मीन्स यहाँ पर x की वैल्यू को x की वैल्यू पर मान रखने पर y के मान बराबर या वर्धमान होंगे, इट मीन्स इंक्रीज होंगे। तो यहाँ पर x की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ेगी y की वैल्यूज बढ़ेंगी, और एक सिचुएशन ये भी बनती है कि अगर x की वैल्यू को हम पुट कर रहे हैं तो y की वैल्यू कॉन्स्टेंटली रहे। क्लियर? तो x की वैल्यू और y की वैल्यू इक्वल भी हो सकती है और हमारे पास इंक्रीज भी मिल सकती है, बट यहाँ पर हमने देखा कि कभी भी डिक्रीजिंग नहीं मिलेगी, तो डिक्रीजिंग वैल्यू नहीं मिलेगी, ये वैल्यू हमें कभी नहीं मिलेगी। ये बात ध्यान रखनी है इसके अंदर कि आपके पास इंक्रीजिंग फंक्शन दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है, बट थर्ड कंडीशन वो कभी भी सेटिस्फाई नहीं करेगा। अब हम देखेंगे नेक्स्ट डायग्राम। इसमें आप देख रहे हैं कर्व है हमारे पास और ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन का है, जिसको आप हिंदी में कहेंगे निरंतर ह्रासमान फलन। इसमें आप क्या देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम x की वैल्यूज को पुट कर रहे हैं, जो y की वैल्यूज है वो डिक्रीज हो रही हैं। इट मीन्स अगर हम x की वैल्यूज को बढ़ाते हैं तो y की वैल्यूज जो हमने fx माना था फंक्शन, उसकी वैल्यूज ऑलवेज डिक्रीज मिल रही है। आप देखिए इस कर्व के अंदर जैसे जैसे हम वैल्यूज रख रहे हैं x की और y की वैल्यूज हमें क्या मिल रही है, डिक्रीज मिल रही है। और यहाँ पर आपको बात ध्यान रखनी है कि ये स्ट्रिक्टली फॉलो होगी कंडीशन की जैसे जैसे x की वैल्यूज बढ़ेंगी y की वैल्यू डिक्रीज होगी। इट मीन्स यहाँ पर आपका जो रिलेशन होगा वो रेसिप्रोकल या फिर प्रोपोर्शनल का नहीं होगा। यहाँ पर आप कहेंगे कि आपका जो रिलेशन है वो कुछ इस तरीके से होगा, जैसे x की वैल्यू बढ़ाई y की वैल्यू ऑलवेज डिक्रीज हो गई। यहाँ पर आपके पास ऑलवेज डिक्रीजिंग मिलेगा, ये बात आप ध्यान रखें। और दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है कि यहाँ पर कभी भी कंडीशन आपकी इंक्रीजिंग की नहीं बनेगी, तो इंक्रीजिंग की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं रहेगी, सिर्फ डिक्रीजिंग होगा, इंक्रीजिंग नहीं होगा, ना ही इक्वल होगा। क्लियर? तो यहाँ पर सिर्फ एक कंडीशन ध्यान रखनी है कि ऑलवेज हमें डिक्रीजिंग वैल्यूज मिलेंगी जो भी x की वैल्यूज को हम पुट करेंगे। तो यहाँ इसके बाद हम सीखेंगे कि हमारा जो डिक्रीजिंग फंक्शन है उसका डायग्राम कैसा है। यहाँ पर देखिए कि x की वैल्यूज जैसे हमने पुट की, जो y की वैल्यूज हमें मिल रही हैं वो कुछ इस तरीके से हैं कि कभी हमें डिक्रीजिंग मिल रही हैं और कभी कांस्टेंट है। इट मीन्स इंक्रीजिंग में भी कांस्टेंट थी और डिक्रीजिंग में भी कांस्टेंट वैल्यू मिल रही है y की, और x की वैल्यू जैसे जैसे हमने रखी y की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। आप देखिए y की वैल्यू क्या है, decrease. It means first property satisfy है कि x की वैल्यू बढ़ाने पर y की वैल्यू डिक्रीज होगी।
क्लियर? यहाँ पर दूसरी सिचुएशन क्या बनती है कि हो सकता है जो x की वैल्यू और y की वैल्यू है वो आपस में इक्वल हो जाए, जो भी x की वैल्यू पुट करें वही y की वैल्यू रहे। यहाँ पर नोटेड बात क्या है कि कभी भी ना तो इंक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ हमें मिलेगा, यहाँ पे ऑलवेज हमें डिक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ मिलेगा या फिर हमें इक्वल फंक्शन का ग्राफ मिलेगा। तो दो बात ध्यान रखनी है, इंक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ यहाँ पर सेटिस्फाई नहीं होगा। क्लियर? बस आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि डिक्रीजिंग फंक्शन है दैट डिक्रीजिंग होगा, जो भी हमें गिवन आउटपुट होगा, या फिर हो सकता है इक्वल हो। तो दो सिचुएशन है, क्योंकि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग नहीं है तो इसलिए दो सिचुएशन यहाँ पे बनती हैं। अगर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग होता तो सिर्फ एक ही सिचुएशन सेटिस्फाई होती है, वो है आपकी इंक्रीजिंग x की वैल्यू इंक्रीज करने पर y की वैल्यूज ऑलवेज डिक्रीज। अब इसके बाद हम कहेंगे कि हमारे पास कुछ ऐसे भी फंक्शंस हैं जिनको हम मैथमेटिकली शो कर सकते हैं। ये आपने पूरा थ्योरिकली पढ़ा, अब अगर इसे मैथमेटिकली शो करना हो तो हम कैसे करेंगे? तो मैथमेटिकली आप कहेंगे कि हमारे पास मान लेते हैं एक इंटरवल आई है और उसके अंदर x1 और x2 कंटेन है। इंटरवल आई है और उसके अंदर x1 और x2 हमारे दो पॉइंट्स हैं और इनके बीच में हम बात करेंगे कि हमारे पास अगर x1 x2 है तो कुछ आउटपुट भी होना चाहिए। x1 के लिए आउटपुट होगा fx1 और x2 के लिए आउटपुट होगा f of x2। तो हमारे पास इनपुट है और आउटपुट है। इनपुट है x1 x2 और आउटपुट है fx2 और fx2। It means यहाँ पर जैसे हमने इंक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ देखा था तो हमारे पास कुछ इस तरीके से था। इसमें हम जैसे जैसे x की वैल्यू पुट करे थे y की वैल्यूज भी इंक्रीजिंग मिल रही थी। इट मीन्स यहाँ पर हमें एक पॉजिटिव स्लोप मिली, पॉजिटिव स्लोप मिली। यहाँ पर शो अगर करना है अगर स्ट्रिक्टली फंक्शन के लिए, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन, जिसे आप हिंदी में कहेंगे निरंतर वर्धमान फलन, तो यहाँ पर आप कैसे शो करेंगे उसे? आप कहेंगे अगर x1 ऑलवेज इंक्रीज होगा x2 से, x1 की वैल्यू जैसे जैसे हम इंक्रीज करेंगे और x2 तक पहुंचेंगे तो x1 इंक्रीज होगा x2 से, तो fx1, fx1 भी ऑलवेज इंक्रीज होगा fx2 से।
क्लियर है कि यहाँ पर हमने कहा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन के अंदर जो x1 x2 है, x1 से इंक्रीज होकर वैल्यू x2 तक जाती है। इट मीन्स जो आउटपुट होगा वो f of x1 greater than होगा f of x2 के। यहाँ पर अगर हमें कहना है कि हमें सिर्फ इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए चाहिए तो इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए क्या होगा, इंक्रीजिंग फंक्शन जिसको आप कहते हैं वर्धमान फलन, इसमें आप कहेंगे कि हमारे पास दो कंडीशंस हैं, या तो इक्वल हो सकता है या ऑलवेज इंक्रीज हो सकता है। तो x1 अगर x2 से ग्रेटर देन है देन f ऑफ x1 जो रिजल्ट होगा वो ग्रेटर देन या इक्वल्स टू होगा f ऑफ x2 के। तो यहाँ पर दो सिचुएशंस आपकी रहेंगी आउटपुट के अंदर कि या तो इक्वल होगा या फिर इंक्रीजिंग होगा। तो दो सिचुएशंस हमने देखी, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन में मैथमेटिकली शो करेंगे इस तरीके से और इंक्रीजिंग फंक्शन के अंदर मैथमेटिकली शो करेंगे इस तरीके से। आप इसी तरीके से डिक्रीजिंग फंक्शंस के अंदर देखिए कि डिक्रीजिंग फंक्शंस में क्या कहेंगे कि जो भी हमें ग्राफ मिलता है उसमें हम देखते हैं कि जैसे जैसे हम x की वैल्यूज को पुट करते हैं y की वैल्यूज जो होती हैं वो डिक्रीज होती है। तो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन, इसको आप क्या कहेंगे, निरंतर ह्रासमान फलन। यहां पर हम शो करेंगे कि अगर x1 की वैल्यू बढ़ रही है, x1 ग्रेटर देन है x2 से, तो आउटपुट में हमें मिलेगा fx1 is less than fx2 से, बिकॉज हमें आउटपुट में क्या मिलेगा कि हमारी डिक्रीज वैल्यू मिलेंगी। अगर हम कहें कि इंक्रीजिंग फंक्शन स्ट्रिक्टली ना होकर सिर्फ डिक्रीजिंग फंक्शन हो, तो डिक्रीजिंग फंक्शन के लिए डिक्रीजिंग फंक्शंस को ह्रासमान फलन कहेंगे आप। एंड देन इसके लिए आपके पास x1 ग्रेटर देन होगा x2, बट यहाँ पर आउटपुट की दो कंडीशंस बनती हैं, fx1 लेस देन या इक्वल्स टू होगा fx2 के। तो ये आपको कंडीशंस याद रखनी है कि हमारे पास डिक्रीजिंग फंक्शन और इंक्रीजिंग फंक्शंस में दो कंडीशंस होती हैं, या तो इंक्रीज या फिर इक्वल होगा, और डिक्रीजिंग फंक्शन में हमारे पास या तो डिक्रीज या फिर इक्वल होगा। क्लियर? लेकिन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शंस के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही सिचुएशन होती है, या तो वो फंक्शन कर्व देगा इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग।
तो डायग्राम भी देख लिया और आपने थ्योरिकल भी देखा और यहाँ पर हमने मैथमेटिकली भी देखा कि हम इसको कैसे शो करेंगे। अब हम इसका एग्जाम्पल करके देखते हैं कि कैसे हम अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आपके स्टेप होंगे। तो सबसे पहले स्टेप होगा जो भी आपको गिवन फंक्शन होगा उसे मानिए एफ एक्स या फिर आप मान सकते हैं वाई, एंड then उसके बाद आप उसका निकालिए फर्स्ट डेरिवेटिव। तो फर्स्ट स्टेप एफ एक्स मानना है, सेकेंड स्टेप है उसका डेरिवेटिव निकालना जिसे आप एफ डैश ऑफ एक्स से डिनोट कर सकते हैं या फिर आप कहेंगे d y by d x. जो भी वेरिएबल होगा जिसके रिस्पेक्ट में आप निकालेंगे उसे हम नीचे रिस्पेक्टेड में रखेंगे। उसके बाद आप थर्ड स्टेप में कहेंगे कि हमारे पास जो भी डेरिवेटिव आया है उसको हम इक्वल कर देंगे जीरो के। तो f dash of x equals to zero, या फिर आपने अगर y माना है तो y dash of x equals to zero. अब यहाँ पर जीरो रख के आपकी क्या वैल्यूज आएंगी, अगर आपका function with respect to x है तो x की वैल्यूज मिलेंगी। यहाँ से आपकी कोई भी x की वैल्यू अगर आती है तो आप कहेंगे कि जो भी x की वैल्यू है उन्हें इंटरवल के अंदर हम अरेंज करेंगे, ओपन इंटरवल या क्लोज इंटरवल। अब ओपन इंटरवल क्लोज इंटरवल आपने पढ़े हुए हैं एंड then वहां पर हम यूज करेंगे कि जो हमने वहां पर कंडीशंस पढ़ी थी कि क्लोज इंटरवल के लिए कौन सा साइन यूज करते हैं और हमारे लिए जो ओपन इंटरवल होता है उसके लिए हम कौन सा साइन यूज करते हैं। तो x की वैल्यूज को इन इंटरवल्स के अंदर हमें अरेंज करना है। अगर हमने इंटरवल के अंदर अरेंज कर लिया तो फिर आप क्या कहेंगे कि हमारे पास जो भी वैल्यूज मिली हैं इंटरवल के अंदर उसमें हम अप्लाई करेंगे अपनी स्ट्रिक्टली जो हमारे इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शंस हैं उनको। वहां पर हम देखेंगे कि x की वैल्यू अगर सेटिस्फाई करती है तो हमारे पास अकॉर्डिंग टू हमारा जो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन होगा वही सेटिस्फाई करेगा। क्लियर? तो यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास फंक्शन है f x equals to two x plus three. अगर ये एक फंक्शन है हमारे पास तो मैं इसे y लेट कर सकती हूँ, let y equals to two x plus three, और मुझे चेक करना है कि ये इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है, ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग फंक्शन है। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा कि मुझे इसका डेरिवेटिव फाइंड करना पड़ेगा। अगर ये x के रिस्पेक्ट में है देन हम कहेंगे differentiate with respect to x।
तो यहाँ से आपको मिलेगा d y by d x equals to d by d x two x plus three. यहाँ से वैल्यू कीजिए, अगर हम टू एक्स का करते हैं तो d by d x two x plus d by d x three. Two x में टू जो है वैल्यू वो कांस्टेंट है तो बाहर लेंगे, d by d x x into one होता है plus d by d x three, three is the constant value, so इसका होगा आपका जीरो, तो आपको मिला टू। अब हम कहेंगे कि हमारे पास अगर चेक करना है कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, देन हम क्या कहेंगे, जो फंक्शन था हमारा एफ डैश ऑफ एक्स वो ऑलवेज क्या होना चाहिए, इंक्रीजिंग फंक्शन का ग्राफ होना चाहिए। तो हमारे पास जो वैल्यू है वो है टू, और जो टू वैल्यू हमें मिली है वो ऑलवेज क्या होती है, greater than zero. It means ये हमारा जो फंक्शन था वो इंक्रीजिंग फंक्शन मिला। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर इसलिए कि ये क्या है, निरंतर वर्धमान फलन। आपने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले जो भी फंक्शन है उसे y मानिए, देन आप उसको रिस्पेक्ट टू जो भी गिवन है उसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कीजिए। तो dy by D x आ गया। dy by D x के बाद जो भी वैल्यूज आपको मिलेंगी आपकी, वो आपको इक्वल्स टू जीरो रखनी है। और अगर आप यहाँ पर सेटिस्फाई कराते हैं अपनी सिचुएशंस के अकॉर्डिंग, तो हमें मिला कि f dash of x greater than zero है और टू भी ग्रेटर देन जीरो है, इट मीन्स निरंतर वर्धमान फलन है। ये क्लियर हुआ आपको। अब यहाँ पर आपको क्या कहना है कि हमारे पास अगर कुछ ऐसी सिचुएशंस बनती हैं जैसे कि जैसे कि अगर मैं कहूँ कि स्ट्रिक्टली फंक्शंस के लिए, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शंस के लिए मेरे पास जो फंक्शन है वो एफ एक्स है। इस एफ एक्स फंक्शंस के लिए मैंने निकाला एफ डैश ऑफ एक्स। अब एफ डैश ऑफ एक्स क्या होगा, ऑलवेज ग्रेटर देन होगा जीरो के, बिकॉज मुझे पता है कि अगर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन है तो वो ऑलवेज रिजल्ट देगा हमें ग्रेटर। इट मीन्स यहाँ पर x क्या है, x हम कह सकते हैं कि बिलोंग करता है हमारे इंटरवल ए बी को।
पॉइंट है कोई ए बी, इसके अंदर x की वैल्यूज गिवन होगी। ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए है कि अगर हमारे पास कोई फंक्शन एफ एक्स है देन हमारे पास जो एफ डैश ऑफ एक्स होगा वो ऑलवेज ग्रेटर देन होगा जीरो के। अब अगर कहें कि हमारे पास है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन, यहाँ पर फंक्शन एफ एक्स अगेन लेंगे, बट यहाँ पर सिचुएशन है कि एफ डैश ऑफ एक्स आप कहेंगे कंडीशन सेटिस्फाई करता है लेस देन जीरो, और यहाँ पर जो x है वो बिलोंग करेगा इसी इंटरवल को ए टू बी। एक आपका आता है कांस्टेंट फंक्शन। कांस्टेंट फंक्शन जिसको आप हिंदी में कहेंगे अचर फलन। ये क्या है? अगर हम इसके डेफिनेशन देखें तो कांस्टेंट फंक्शन वो फंक्शंस होते हैं जिनके ग्राफ कुछ इस तरीके से दिखे। आप यहाँ पर देखो कि ये जो ग्राफ है इसमें हमें एक कर्व मिला जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है। ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस, और एक्स एक्सिस के पैरेलल हमें मिला है कर्व। इट मींस यहाँ पर ना तो इंक्रीजिंग फंक्शन है ना डिक्रीजिंग फंक्शन है। जो भी एक्स की वैल्यूज को पुट करेंगे वही वैल्यूज वाई की आ रही हैं। इट मींस ना तो यहाँ पर इंक्रीज होता है और ना ही यहाँ पर डिक्रीज होता है। नीदर इंक्रीजिंग नॉर डिक्रीजिंग, ये सेटिस्फाई करता है इस कंडीशन को। इट मींस अगर यहाँ पर फंक्शन को मुझे इस कंडीशन के अंदर फिलअप करना होगा देन एफ एक्स फंक्शन मैं कहूंगी कि यहाँ पर एफ डैश ऑफ एक्स जो होगा वो इक्वल होगा जीरो के। क्लियर है कि अगर कोई फंक्शन एफ एक्स था तो उसका जो डेरिवेटिव मैंने फाइंड किया वो इक्वल होगा जीरो के, बिकॉज यहाँ पर जीरो के इक्वल हमें वैल्यू मिलेगी। इट मीन्स एक्स की वैल्यू जो होगी वही वाई की वैल्यूज होंगी, और यहाँ पर भी जो एक्स है वो बिलोंग करेगा इंटरवल ए बी को। क्लियर है आपको कि यहाँ पर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए हम कैसे फंक्शंस को शो करते हैं, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शंस के लिए कैसे करते हैं, कांस्टेंट फंक्शन क्या है और साथ ही उसको कैसे शो करेंगे। और यहाँ पर अब हमने जो रेट ऑफ चेंज क्वांटिटीज पढ़ा and then increasing and decreasing functions पढ़े, उनसे रिलेटेड करते हैं क्वेश्चंस और देखेंगे कि कैसे हम one by one steps follow करते हैं हमारे आंसर के लिए। यहाँ पर आप देखो कि क्वेश्चन है एक गुब्बारा जो सदैव गोलाकार होता है। इट मीन्स फिगर हमें गिवन है कि हमारे पास एक सर्कल है, इस तरीके का। एंड then कहा कि गुब्बारे के आयतन में परिवर्तन दर इसकी त्रिज्या के सापेक्ष ज्ञात कीजिए। यहाँ पर जो त्रिज्या है वो दी है सात सेंटीमीटर, इट मीन्स आर आपको गिवन है सेवन सेंटीमीटर। अब आपको फाइंड करना है कि हमारे पास जो इसकी वॉल्यूम है, आयतन है, वो क्या होगा। अब सबसे पहले जो सर्कल है, तो सर्कल की वॉल्यूम क्या फॉर्मूला होता है, हम जानते हैं कि हमारे पास फॉर्मूला है गुब्बारे के आयतन equals to four by three pi r cube. अब यहाँ पर हमें वॉल्यूम गिवन है कि v equals to four by three pi r cube. अब हम कहेंगे सबसे पहले स्टेप है इसको डिफ्रेंशिएट करना, तो differentiate with respect to r, because यहाँ पर जो हमें दिया गया है वो r है, तो हम कहेंगे dv by d r equals to four by three pi, ये वैल्यू कांस्टेंट है, एंड then are cube का करेंगे, आर क्यूब का क्या होगा, d by d r, r की पावर थ्री, तो d v by d r equals to four by three pi, and then यहाँ पर d by d r, r की क्यूब है, तो आपको फॉर्मूला याद है d by d x, x की पावर एन क्या होता है हमारे पास एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे थ्री आर स्क्वायर, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हुआ, then four pi r square, और आर की वैल्यू क्या गिवन है आपको seven centimetre, it means four pi seven seven ज़ा फोर्टी नाइन, देन यहाँ पर four into forty nine one ninety six pi centimetre आपका आयतन था, इट मीन्स आपका क्यूब आंसर। यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या किया कि जो भी हमें वॉल्यूम का फॉर्मूला पता था उसे लिखा एंड देन उसका डिफ्रेंशिएट किया। डिफ्रेंशिएट करने के बाद हमारे पास जो वैल्यू थी आर की उसे पुट करेंगे और हमारी वैल्यू आ जाएगी। इसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे कि हमारे पास जैसे जैसे रेट ऑफ चेंज के क्वेश्चंस आते हैं उनको कैसे हैंडल करेंगे। एक स्थिर तालाब में एक पत्थर डाला जाता है। सबसे पहले कि हमारे पास जो भी तालाब है इसमें पत्थर डाला है, दैट मीन्स यहाँ पर आपको दिखेगी वेव्स।
इस पत्थर के डलने की वजह से हमें जो वेव्स मिली हैं वो कुछ किस तरीके की फिगर दे रही हैं, सर्कल की। आगे क्या कहा गया है कि उत्पन्न तरंगे वृत्त में चार सेंटीमीटर पर सेकेंड की गति से चलती हैं। इट मीन्स यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, D R by D T दिया गया है, क्योंकि क्या कहा गया है कि उत्पन्न तरंगे वृत्त में चार सेंटीमीटर पर सेकेंड की गति से चल रही हैं, तो फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड आपको दी गई है D R by D T. जब वृत्ताकार तरंगों की त्रिज्या दस सेंटीमीटर है, अब इन्होंने कहा जो त्रिज्या है वो दस सेंटीमीटर है किसकी, वृत्तों की, तो उस क्षण घिरा हुआ क्षेत्रफल कितनी तेजी से बढ़ रहा है। अब बात आ जाती है क्षेत्रफल की, जिसे हम ए से शो करते हैं। अब आपके पास क्या है, अगर सर्कल का हम एरिया देखें तो आपके पास है पाई आर स्क्वायर। अगर यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल लेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल A equals to pi R square. यहाँ पर सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करेंगे आर के रिस्पेक्ट में, तो हमारे पास A D A by D R equals to pi two R D R by D R. आपको इसे टी के रिस्पेक्ट में करना है, बिकॉज हमारे पास जो गिवन है D R by D T है, इट मीन्स हमें यहाँ पर टी के रिस्पेक्ट में लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर D A by D T equals to pi, यहाँ पर आर स्क्वायर है, then D by D T R square. अब आपको पता है x की पावर n का फॉर्मूला यूज होगा, तो pi two R, but R का फिर से होगा D R by D T, because ये वाली वैल्यूज हमें दी गई है, तो इस वाली वैल्यू को पुट करेंगे टू पाई आर, इसको फोर लिखेंगे, फोर सेंटीमीटर पर सेकेंड। यहां से आपको मिला eight pi R centimetre per second. अब आपको क्या करना है, आप कहेंगे कि हमारे पास आर की वैल्यू है इट इज टेन सेंटीमीटर, तो D A by D T equals to eight pi into ten centimetre per second, it is eighty pi centimetre per second, और यही आपका होगा आंसर। ये क्लियर हुआ आपको कि हमने सबसे पहले क्या किया कि वृत्त का क्षेत्रफल आपको याद होना चाहिए, उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी, और d A by D T की वैल्यू एट पाई आर मिली हमें, और आर की वैल्यू हमें गिवन थी टेन सेंटीमीटर, हमने उसे पुट किया तो eighty pi centimetre per second.
आगे देखते हैं क्वेश्चन। अगर हमारे पास एक फंक्शन आता है और पूछा जाता है कि वर्धमान फलन है, तो सबसे पहले फंक्शन दिया गया है f x equals to seven x square minus three. यहाँ पर x ऑलवेज ग्रेटर देन है जीरो के, इट मीन्स, और हमें प्रूव करना है कि वर्धमान फलन है। तो वर्धमान फलन कौन से होते हैं? आपके पास जो इंक्रीजिंग फंक्शन है। अगर इंक्रीजिंग फंक्शन की बात करें तो हमें एक सिचुएशन पता थी इंक्रीजिंग फंक्शन की, जो f डैश ऑफ x है वो ऑलवेज ग्रेटर देन होगा जीरो के। इसी चीज का यहाँ पर यूज करेंगे। सबसे पहले हमारा स्टेप है एफ एक्स को हमें y मानना, तो y हमारे पास है seven x square minus three, and then हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x, d y by d t, d y by d x equals to seven d by d x x square minus zero. Seven x square का होगा two x minus zero, it is fourteen x. And यहाँ पर आपसे कहा गया है कि इंक्रीजिंग फंक्शन हमें चेक करना है, तो हम कहेंगे चूंकि f dash of x is greater than zero, then fourteen x greater than zero, because dy by dx हमारा क्या होगा, f dash of x, it is fourteen x greater than zero और x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो यहाँ से हमें मिली। तो इसका मतलब जो फंक्शन हमारे पास है वो वर्धमान फलन है। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर जो फंक्शन आपको गिवन है f x equals to ten minus six x minus two x square, और आपसे दो सिचुएशन पूछी गई है कि या तो वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होगा या फिर वो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन होगा। तो इसका मतलब क्या है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन, या फिर आपको प्रूव करना है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन। यहाँ पर अगर सबसे पहले डिफ्रेंशिएट करें तो f dash of x equals to, यहाँ पर आपको माइनस सिक्स माइनस के two d by d x x square मिलेगा। यहाँ पर भी हमने एक्स का किया है, देन वन हो गया, माइनस सिक्स माइनस टू और यहाँ पर टू एक्स, इसको सिंप्लीफाई कीजिए, माइनस सिक्स माइनस के फोर एक्स, F dash of x हमें ये मिला है। अगर हम यहाँ से टू कॉमन लें तो माइनस के two three plus two x, यहाँ से अभी हम अगर टू कॉमन ले लें फिर से माइनस टू इंटू टू तो क्या बचेगा three by two plus x. तो इसे हम लिख सकते हैं minus four x plus three by two. ये हमारी वैल्यू आ चुकी है एफ डैश ऑफ एक्स की। अब हम चेक करेंगे कि हमारा फंक्शन जो है वो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो हम फर्स्ट सिचुएशन के लिए लगा रहे हैं कि एफ डैश ऑफ एक्स हमारे पास ग्रेटर देन होना चाहिए, तो माइनस के four x plus three by two greater than होना चाहिए जीरो के। यहाँ से अगर सॉल्व करें तो आपके पास माइनस फोर से दोनों तरफ हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। इट मीन्स अगर हम दोनों तरफ माइनस फोर से भाग देने पर, माइनस चार से भाग देने पर यहाँ पर आप कहेंगे x plus three by two, हमारा जो साइन है वो चेंज होगा लेस देन जीरो, तो x less than minus three by two. अगर हम इसको इंटरवल के अंदर लिखें तो आप क्या लिखेंगे, ओपन इंटरवल का यूज करेंगे और आप कहेंगे जो हमारी x की वैल्यूज है वो लेस देन है, इट मीन्स माइनस इन्फिनाइट से माइनस थ्री बाई टू तक रहेंगी। क्लियर। अब अगर दूसरी सिचुएशन के लिए बात करें तो हमारे पास f डैश ऑफ x है माइनस के four x plus three by two. इसके अंदर दूसरी कंडीशन लगाएं तो f डैश ऑफ x हमारे पास लेस देन होना चाहिए जीरो से, यहाँ पर minus four x plus three by two less than होगा जीरो, और यहाँ पर भी दोनों तरफ क्या कहेंगे, माइनस चार से डिवाइड करने पर, तो दोनों तरफ माइनस चार से भाग देने पर x plus three by two हमारा ग्रेटर देन होगा, ये वैल्यू ग्रेटर देन होगी जीरो से बिकॉज हमारा साइन चेंज होगा, तो x ग्रेटर देन होगा माइनस थ्री बाई टू से, और इंटरवल के अंदर चेंज करें तो ओपन इंटरवल का यूज करेंगे। अब वैल्यूज x बड़ा होगा तो माइनस थ्री बाई टू से हमारा प्लस इन्फानाइट तक, और ये होगा आपका आंसर। तो आज की क्लास हमारी कंप्लीट हो गई। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में आपके कुछ और कॉन्सेप्ट्स के साथ। Thank you, happy learning.